अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हो? उम्मीद करता हूँ कि आप अपनी पढ़ाई को बहुत इंजॉय कर रहे होंगे। आज मैं आपके सामने स्टैंडर्ड टेंथ की Poem इफ़ लेकर हाजिर हुआ हूँ। This poem is available in your English course book on page number 86-87. The poet's name is Rudyard Kipling. He is famous for story writing, poetry and novels. He is the same writer who has written the famous Jungle Book. Remember Mowgli? This poem deals with advice given by father to his son. इस Poem में एक वालिद अपने बेटे को नसीहतें कर रहे हैं कि अगर वो एक अच्छा इंसान बनना चाहता है तो उन्हें अपनी कौन सी क्वालिटीज़ पर फोकस करना होगा। हमें अपनी वीकनेसेस जैसे कि fear, confusion, worry, cowardice, hesitation, laziness, anger, arrogance, इनको रोकना होगा। और हमारे स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स जैसे कि confidence, clarity, courage, compassion, bravery, faith, tolerance और एम्बिशन, इनको मज़ीद तकवीत देनी होगी। हमारी ये Poem Rudyard Kipling ने लिखी है, जिन्हें 1907 में 42 साल की उम्र में नोबेल प्राइज़ से भी नवाजा जा चुका है। आइए अब Poem पर गौर करते हैं। इसका पहला stanza, if you can keep your head when all about you are losing theirs and blaming it on you. In lines में एक बाप अपने बेटे से कहता है कि अगर तुम अपने गुस्से को काबू में रखते हो, यहाँ पर कीप your head यानी गुस्से को काबू में रखना, जबकि तमाम इंसान तुम पर इल्ज़ामात लगा रहे हैं और तुम पर शक कर रहे हैं। लाइन नंबर तीन और चार में देखते हैं, if you can keep, if you can trust yourself when all man doubt you but make allowance for their doubting too. शायर कहता है कि बेटा, जब तुम पर सब शक करने लगे तो तुम्हें अपने आप पर भरोसा रखना है, लेकिन ये भी बात की गुंजाइश रखना है कि जो हम पे शक कर रहे हैं, हो सकता है उनकी बात किसी दर्जा पर सही हो सकती है, उनका शक सही हो सकता है, तो इसकी गुंजाइश हमें रखना है। If you can wait and not be tired by waiting, अगर तुम इंतज़ार कर सकते हो और इंतज़ार करने से थकते नहीं हो, और being lied about, don't deal in lies, लोग तुम्हारे बारे में झूठ बोलते हैं, झूठ का सहारा लेते हैं, लेकिन तुम्हें झूठ का सहारा नहीं लेना है। और being hated, don't give way to hating, लोग तुमसे नफरत करते हैं लेकिन तुम नफरत का जवाब नफरत से मत दो। And yet don't look too good nor talk too wise, ना ही तुम बहुत ज़्यादा अच्छा होने का दिखावा करो और ना ही बहुत ज़्यादा अक्लमंदी का मुजाहिरा करो।
मतलब ये कि तुम्हें यहाँ पे दिखावे वाले काम नहीं करना है कि अपने आप को बहुत ज़्यादा अच्छा दिखाने की कोशिश करना या अपने आप को दूसरों से ज़्यादा अक्लमंद दिखाने की कोशिश करना। हमारा सेकंड स्टांजा स्टार्ट होता है, If you can dream and not make dreams your master. अगर तुम ख्वाब देख सकते हो लेकिन ख्वाबों को अपना मालिक नहीं बनाना है। यहाँ पर इसका मतलब ये होता है कि देखिए, किसी भी काम को ज़िंदगी में करने के लिए सबसे पहले ख्वाब या ख्वाहिश का करना होता है, लेकिन कोई इंसान सिर्फ ख्वाब ही ख्वाब देखते रहे, अमली तौर पर उसका कोई मुजाहिरा ना हो तो ये चीज़ मुनासिब नहीं है। अगली लाइन भी इसी तरह की बात कहती है, If you can think and not make thoughts your aim. अगर तुम सोच सकते हो, गौर फ़िक्र कर सकते हो, लेकिन गौर फ़िक्र को ही अपनी ज़िंदगी का एम यानी मकसद न बना लो। आप समझ सकते हैं किसी भी काम को करने के लिए पहले हमें गौर फ़िक्र करना होता है, सोच विचार करना होता है, लेकिन कोई शख्स सिर्फ ख़यालात ही को में महदूद रह जाए और अमली कारकर्दगी से दूर रहे तो ये चीज़ मुनासिब नहीं है। If you can meet triumph and disaster and treat those two imposters just the same. अगर तुम फ़तह या तबाही दोनों से मिल सको, यहाँ ट्रायम्फ यानी फ़तह या जीत और डिज़ास्टर यानी तबाही या बर्बादी यानी कि हार, इन दोनों का हमें सामना करना पड़ता है अपनी ज़िंदगी में। यहाँ पर यह भी गौर कीजिए कि दो अपोजिट ख़यालात यहाँ पर आ रहे हैं। हम कह सकते हैं कि इन लाइंस, इस लाइन में एंटीथेसिस का इस्तेमाल हुआ है, यानी सदत तज़ाद का इस्तेमाल हुआ है। शायर कहता है and treat those two imposters just the same. कहता है इन दोनों को, यानी जीत और हार को, वो कहता है कि ये दोनों इम्पोस्टर्स है, यानी कि गद्दार है, धोखा देने वाले हैं। यहाँ पर हम लोग कंफ्यूज हो सकते हैं कि तबाही तो हमें धोखा नज़र आती है, लेकिन जीत किस तरह से हो सकती है। देखिए, अक्सर देखने में आता है कि अगर हम जीत को बहुत ज़्यादा अपने सर पर चढ़ा ले तो वो भी नुकसानदेह है। उसी तरह से हम हार या नुकसान को बहुत ज़्यादा दिल में अगर जगह दे दे तो ये भी अपने इंसान को नुकसान पहुंचाता है। यानी जीत के हालात हो या हार के हालात हो, खुशी हो या गम हो, दोनों ही हालात में हमें मयाना रवी से काम करना है। If you can bear to hear the truth you have spoken, twisted by knaves to make a trap for fools. और अगर तुम सच को सुनने की या सच को बर्दाश्त करने की हौसला भी रखते हो जो तुमने कहा भी है। शायर कहता है कि जैसे हम सच बोलना पसंद करते हैं और लोगों के बारे में अपनी राय का इजहार करना पसंद करते हैं, उसी तरह से हमें सच को सुनना भी चाहिए। अगर हमारे बारे में कोई कुछ कहता है तो हमें उसको सुनने की जगह भी देनी चाहिए, उसकी गुंजाइश हमें रखनी चाहिए। आइए दोबारा गौर करते हैं। If you can bear to hear the truth you have spoken twisted by knaves, twisted by knaves to make a trap for fools. यहाँ पर ट्विस्टेड बाय नेव्स के माने होते हैं, नेव्स यानी बुरे लोग जो बातों को ट्विस्ट कर देते हैं, यानी तोड़ मरोड़ कर पेश करते हैं। आपने कहा कुछ था लेकिन उसको कुछ इस तरह से पेश किया जाता है लोगों के सामने कि आपकी कही गई बात का मानी कुछ और ही निकल जाता है।
इस तरह से वो बुरे लोग आपकी बातों को लोगों के सामने गलत अंदाज में पेश करते हैं और make a trap for fools, लोगों को बेवकूफ़ बनाते हैं, उन्हें अपने जाल में फंसाते हैं। और watch the things you gave your life to broken and stoop and build them up with worn out tools. और तुम देखते हो कि जिस चीज़ के लिए तुमने अपनी ज़िंदगी वक्फ कर दी, चाहे वो आपकी ज़िंदगी का मिशन हो, आपकी ज़िंदगी के मकासिद हो, आपके दुश्मन या आपके नापसंद करने वाले लोग इन्हें बर्बाद कर रहे हैं। ऐसे में आपके मिशन को जो सबोताज किया गया है, बर्बाद किया गया है, उसे दोबारा से तामीर करना होगा, असर नौ तामीर करनी होगी, चाहे आपके पास वॉर्न आउट टूल्स यानी टूटे फूटे औजार हो। यहाँ पर हम गौर ये भी करेंगे कि बिल्ड देम अप को शायर ने बिल्ड ई एम अप करके लिखा है। अक्सर पोएट्स लाइंस में वज़न को कायम रखने के लिए कुछ लफ्ज़ों को कमी बेशी करके एडजस्ट करते हैं। यहाँ दूसरी चीज़ ये भी गौर करेंगे कि वॉर्न आउट टूल्स, यहाँ पर इस लास्ट लाइन में एलिट्रेशन का यूज़ हुआ है, क्योंकि लाइन कुछ इस तरह से है, and stoop and build them up with worn out tools. यहाँ पे डब्ल्यू जहाँ जो कि व का साउंड रिपीट करता है, रिपीट हुआ है। इस तरह की फिगर ऑफ स्पीच को एलिट्रेशन कहा जाता है। हमारा तीसरा stanza, if you can talk with crowds and keep your virtue और walk with kings nor lose the common touch. If you can talk with the with crowds, अगर तुम भीड़ से बात कर सको, भीड़ भाड़ से बात कर सको, यानी आम लोगों से बात कर सको, एंड कीप your virtue, और अपनी नेकी को कायम भी रखो, और walk with kings nor lose the common touch. Walk with the kings यानी राजा महाराजाओं के साथ उठना बैठना चलना, यानी तुम चाहे बड़े अमीर लोगों में, उम्रा में, शुरफा में उठना बैठना करो, लेकिन ऐसे हालात में भी तुम्हें कॉमन टच यानी आम लोगों से जुड़कर रहना है। कह सकते हैं कि यहाँ तकब्बुर से इज्तिनाब करना है, घमंड नहीं करना है। हम देखते हैं कि आम ज़िंदगी में भी अगर किसी शख्स का किसी बड़े अहदेदार से या ऑफिसर से अगर उठना बैठना साथ हो जाए तो वो दूसरे लोगों को यानी आम लोगों को तवज्जो नहीं देता, उन्हें हकीर जानता है। ये तकब्बुर की अलामत है। एक अच्छी शख्सियत में इस तरह की बातें नहीं होनी चाहिए। If neither foes nor loving friends can hurt you. यहाँ फोज एंड फ्रेंड्स दो लफ्ज़ आए हैं। फोज के माने होते हैं दुश्मन और फ्रेंड यानी दोस्त। देखा जाए तो यहाँ पर भी एंटीथेसिस का इस्तेमाल हो रहा है, यानी सनत तजाद का इस्तेमाल हो रहा है। शायर कहता है कि बेटा तुम्हें ना दोस्तों से ना दुश्मनों की किसी बात से नाराज़गी होनी चाहिए, उनकी कोई बात तुम्हें दिल पर चोट ना पहुंचाए। If all man count with you but none too much, तुम सभी इंसानों को एक जैसा सलूक करो, किसी से कम ना किसी से ज़्यादा। नन टू मच यानी किसी को बहुत ज़्यादा नहीं।
यानी हमें एक्सट्रीम इमोशंस का इजहार नहीं करना चाहिए। If all men count with you but none too much, if you can fill the unforgiving minute, और अगर तुम अनफॉरगिविंग मिनट को पूरा कर सको। यहाँ पर हम गौर करेंगे कि अनफॉरगिविंग यानी जो माफ़ ना करे, ऐसा मिनट जो माफ़ ना करे। या हम कह सकते हैं कि जो वक्त गुजर जाता है वो किसी इंसान को माफ़ नहीं करता, चाहे तो आप उस वक्त का अच्छा इस्तेमाल कर ले या उसे बर्बाद कर दे। एक बार वो चला जाए तो फिर लौट कर नहीं आता, चाहे आप उसके लिए कितनी भी बड़ी रकम दे दो। उर्दू में एक इस तरह का एक शेर भी है कि वक्त का हर लम्हा कहता हुआ गुजरा मुझसे, साथ चलना है तो चल, मैं तो गुजर जाऊंगा। अंग्रेज़ी में शायर ने कुछ इसी तरह से बात पेश की है, जहां बाप अपने बेटे को समझा रहा है कि एक मर्तबा वक्त अगर गुजर जाए तो फिर तुम उसे दोबारा ला कर या हासिल करके नहीं दिखा सकते। With sixty seconds worth of distance run, शायर कहता है कि एक मिनट में सिक्सटी सेकेंड्स होते हैं और ये वर्थ ऑफ डिस्टेंस रन यानी कि एक बड़ा फासला इसमें तय किया जा सकता है। यानी कोई भी काम एक सिक्सटी सेकेंड में किया जा सकता है, एक मिनट हो या कुछ सेकंड्स हो, हम उसको कमतर ना जाने, उसमें भी बहुत कुछ काम किया जा सकता है। मुराद ये कि हमें वक्त के हर लम्हे का इस्तेमाल करना है। Yours is the earth and everything that is in it. अगर तुम हर हर लम्हे का इस्तेमाल कर लेते हो तो फिर ए बेटे ये दुनिया तुम्हारी हो जाएगी, दुनिया की हर हर शय तुम्हारी हो जाएगी। And which is more you will be a man my son, और इससे भी बढ़कर ये कि बेटा तुम एक मुकम्मल इंसान बन जाओगे। You will be a man. इस तरह से ये Poem मुकम्मल होती है और ये नज़म ना सिर्फ शायर के बेटे के लिए बल्कि हम तमाम के लिए काबिल अमल और काबिल तकलीद है।